Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ टॉपिक है, यहाँ पर हम जानेंगे कि आपकी लाइफ में नेक्स्ट क्या आ रहा है, what is coming next in your life, आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में। तो ये सारी बातें हम यहाँ पर जानेंगे। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है। शुरू करने से पहले गाइस, हाँ, हमेशा की तरह ही मैं आपको बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. और ये रीडिंग timeless है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए, आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे क्या आ रहा है। ओके, पहला कार्ड है nine of wands, Aries, Leo and Sagittarius. We have four of Pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn. Knight of Cups, Knight of Cups, uh, Scorpio, Cancer और Pisces. We have two of Cups, again water element, Scorpio, Cancer और Pisces. We have seven of Pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn. और देख लेते हैं, we have King of Cups, two of Swords, five of Pentacles, the Moon, and we have the Lovers card here. Ace of Swords है bottom the deck से। ओके, तो कार्ड्स यहाँ पर आ गए हैं गाइस। यहाँ पर है, यहाँ पर कैंसर और यहाँ पर जेमिनाई तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइन है, लेकिन यहाँ पे वाटर साइन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियन, पाइसेस, इसके बाद यहाँ पर है Taurus, Virgo and Capricorn, and Gemini बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहा है यहाँ पर एयर साइन में से, और uh, बाकी फायर uh, साइन भी है यहाँ पर, एरीज, लियो, सैज और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। तो सारे ही एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो आपको रीडिंग पर कंसीडर करना है। देखिए गाइज, लव लाइफ में नो डाउट बहुत अकेलापन फील हो रहा है आपको, और आगे भी थोड़ा रहेगा ये अकेलापन, आपको ऐसा ही फील करना पड़ेगा। गाइज अब आप ये समझ लीजिए कि आपके, अगर आप किसी के साथ कांटेक्ट में हैं, वैसे मुझे यहाँ नया लव कोई दिख नहीं रहा है, तो यहाँ पर आप जो भी इस रीडिंग पर अभी तक जितने भी लोग पहुँचे हैं वो किसी ना किसी का वेट कर रहे हैं, ठीक है, किसी ना किसी का इंतज़ार कर रहे हैं, और इंतज़ार थोड़ा सा लंबा ही हो गया है अभी तो फ़िलहाल, ठीक है। हो सकता है almost one year and one and half year, और मे बी इससे भी ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम लोगों के लिए वन ईयर से ज़्यादा ही हो गया है।
और आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हो, इस अकेलेपन में हो और आपके पार्टनर ने तो अभी कसम खा ली है कि कुछ भी बताना नहीं है इसको, आपको कुछ भी रिवील नहीं करना है। इवन ये थोड़ा थोड़ा ट्राई कर रहे हैं, देखो धीरे धीरे चीज़ें इसके दिल में क्या है, इसके हालात क्या है क्या, क्योंकि देखो मैं तो यहाँ प्रेडिक्शन कर रही हूँ, डेली प्रेडिक्शन कर रही हूँ, आपके पार्टनर की लाइफ में जो भी हो रहा है कुछ ना कुछ आपको बताती हूँ, लेकिन वहाँ से नहीं मिल रहा आपको कुछ भी, पता नहीं चल चल ही नहीं पा रहा है कि वो सैड है, हैप्पी है, क्या है क्या नहीं है। ये चीज़ें अभी समझ नहीं आ रही है आप लोगों को, क्योंकि वो अभी आप तक पहुँचाने की कोशिश ही नहीं कर रहे हैं, वो छुपा रहे हैं बातों को, ठीक है। एक डिसेप्शन है इस पर्सन के अंदर और ये डिसेप्शन इसके खुद की भलाई के लिए ये कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो भी कर रहे हैं, चाहे इसका मन करे बात करने का चाहे ना करे, लेकिन ये अभी रेडी नहीं हो रहे हैं आपका कप एक्सेप्ट करने के लिए। और आपका ये जो इंतज़ार है ना ये काफ़ी बढ़ रहा है। तो अभी ना ये मान के चलिए कि अभी कुछ दिन तक आपको और इस एनर्जी में रहना पड़ सकता है। वैसे तो गाइज अगर मैं क्लियर कट आंसर दूं आपको, ये सेपरेशन, ये दूरियां, ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन आपके प्यार को स्ट्रॉन्ग भी बना रही है, ठीक है। और धीरे धीरे आप दोनों ट्रैक पर भी आ रहे हैं। आप पता है इस सेपरेशन से मुझे जो दिख रहा है यहाँ पर, जो लेसन आप सीख रहे हैं वो है अपने इमोशंस पर कंट्रोल पाना, अपने डिज़ायर को ख़त्म कर देना, एक्सपेक्टेशंस ख़त्म कर देना। आप ये फेज सीख रहे हो। हर चीज़ के होने के पीछे एक रीज़न होता है ना, तो इसके पीछे का रीज़न मुझको यही दिख रहा है कि आप सारी एक्सपेक्टेशंस ख़त्म कर रहे हो, खुद में कंप्लीट होने के लिए आप अब आगे बढ़ रहे हो। अब आप सेल्फ लव करना सीखेंगे इसी फेज़ में। स्टार्टिंग में आपको थोड़ी दिक्कत होएगी, परेशानी होएगी, आप रोएंगे भी, आप परेशान भी होएंगे, लेकिन धीरे धीरे आप सीखेंगे कि सेल्फ लव किसे कहते हैं, खुद का ध्यान कैसे रखेंगे, खुद की रिस्पेक्ट कैसे बढ़ाएंगे, ये चीज़ें अब आप सीखेंगे। आपने बहुत मेजर लेसन सीखे हैं, बट ये भी एक मेजर लेसन से ही है, ठीक है, में से एक है। तो यस, आपको अब, अब आपके पार्टनर अगर इग्नोर कर रहे हैं तो आप अपने आप को हर्ट होने से बचाएंगे, यही चीज़ें सीखनी है अब आपको। तो लव लाइफ में आने वाले टाइम में आपकी पर्सनल चीज़ें सॉल्व होंगी, आपके पर्सनल जो एक एटीट्यूड है जो आपकी लाइफ के लेकर लाइफ को लेकर जो अच्छा नहीं है उसे आप करेक्ट करेंगे, उसमें आप चेंजेस लेकर आएंगे, आप सेल्फ लव करना सीखेंगे, ठीक है। अगर आपके पार्टनर आपको रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं, वो आपसे आपको वेट पे रखा हुआ है, लटका के रखा हुआ है, तो अब आपको मुझे लगता है कि अब आप आगे बढ़ेंगे, अब आप लेट गो करना सीखेंगे। अब आपको ना इस अकेलेपन को ही एक्सेप्ट कर कर अपनी ज़िंदगी में हैप्पीनेस लेकर आनी है, इस चीज़ में आप अपना ध्यान लगाएंगे, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। अदरवाइज तो गाइज ये लेसन्स हैं, ये लेसन्स आप जब सीख जाएंगे, ये तो आप मान के चलें कि ये कनेक्शन तो आपका स्पिरिचुअल है, डिवाइन कनेक्शन है, तो इसमें तो देखो लेसन्स तो आपको सीखने ही पड़ेंगे। तो सीखो, पॉजिटिव रहो, टेंशन मत लो, क्योंकि जब तक अवेकनिंग नहीं होगी, हीलिंग नहीं होगी, तो आप सभी को पता है कि आपका यूनियन नहीं हो सकता। तो इट्स ओके, अगर अगर ये चीज़ें हो रही हैं आपकी लाइफ में, होती रहने दो, नई नई चीज़ें आप सीखते रहेंगे। देखो तरह तरह के लेसन्स तरह तरह के ट्रिगर्स आपको मिलते रहेंगे इस कनेक्शन में जब जब तक कि आप अवेकन नहीं हो जाते, फुली अवेकन नहीं हो जाते। तो जो भी चीज़ें हो रही है भगवान की मर्जी समझकर, लेकिन ये आपको सुनिश्चित करना है कि आपको खुद का ध्यान आप कैसे रखें, ठीक है। तो नेक्स्ट आप अपनी पर्सनल लाइफ को इम्प्रूव करने में काफ़ी एफर्ट्स लगाते हुए मुझे दिख रहे हैं। अगर मैं आपके वर्क की बात करूं तो वर्क में चीज़ें थोड़ी बेहतर हुई हैं, थोड़ी ही हुई हैं, लेकिन उस रिदम में नहीं हुई जैसे पहले आपका काम सही तरीके से चल पा रहा था, उस तरीके से अभी चेंजेस नहीं आए हैं, बदलाव नहीं आए हैं। लेकिन अगर आप कोशिश करेंगे तो आ भी जाएंगे गाइस। अभी आप कंफ्यूज भी हो रहे हो अपने किसी भी काम को लेकर जो भी आप कर रहे हैं। हालात थोड़े से मुश्किल वाला टाइम है अभी, राइट now आपका जो टाइम है ये थोड़ा सा मुश्किल है और आगे थोड़ा सा टफ टाइम आ रहा है। मैं आपको पहले ही यहाँ अलर्ट कर रही हूँ, पैनिक मत होना, रोना मत, परेशान मत होना, क्योंकि अभी चीज़ें छुपी हुई है विद द मून कार्ड, लेकिन जल्दी ही चीज़ें आपके सामने रिवील भी हो जाएंगी, क्योंकि आप मेहनत मेहनती हैं, आप काम करने में बिलीव करते हैं, आगे बढ़ने में बिलीव करते हैं। तो ये फेज़ हमेशा नहीं चलेगा आपकी ज़िंदगी में, ये ख़त्म हो जाएगा और आप एक नए फेज़ में एंट्री करेंगे। तो अभी तो गाइस अगर प्रोफेशनल लाइफ की मैं बात करूं तो प्रोफेशनल लाइफ को आपकी लव लाइफ थोड़ा डिस्टर्ब कर रही है, नंबर वन थिंग, ठीक है। और बाकी ये फेज़ कुछ है ही आपकी लाइफ में, थोड़ा टफ फेज़ आया है ये। हो सकता है कि अभी नया नया ट्रिगर मिला है या फिर कुछ भी हो सकता है गाइस, लेकिन इतना मैं बता रही हूँ, डिवाइन आपको दिखते हैं, आपको स्ट्रेंथ मिलती है तो उनसे तो आप हिम्मत स्ट्रेंथ मांगते रहिए, क्योंकि आने वाला टाइम थोड़ा सा टफ है आपके प्रोफेशनल लाइफ के लिए भी। थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं आपके काम करने के तरीके में, या फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, या फिर हो सकता है कि टाइम से सारे काम ख़त्म ना हो या काम का बर्डन बहुत बढ़ जाए आपके ऊपर। ये चीज़ें यहाँ पर दिख रही है, तो आप कंफ्यूज ना होकर अच्छे से मैनेज करना चीज़ों को, बाकी रेस्ट आप डिवाइन पर सरेंडर कर दीजिए। अगर मैं इन शॉर्ट में बताऊँ आपको ब्रीफ में, तो यस टफ टाइम आ रहा है लाइफ में, जहाँ पर आपको प्रॉपर स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ बनाने की ज़रूरत है, बैलेंस क्रिएट करने की ज़रूरत है और डिवाइन से हमेशा प्रार्थना करने की ज़रूरत है। और ये इतना भी मैं आपको बता रही हूँ, ये जो फेज़ आपका आया है ये मैक्सिमम पाँच दिन, छः या सात दिन तक ही चलेगा। इसके बाद फिर से आप वैसे ही नॉर्मल हो जाओगे, ठीक है। आपके पार्टनर जो चीज़ें छुपा रहे हैं शायद वो भी आपको बता दें, ठीक है। और शायद से आपका जो ये जो टेंशन अभी जो दो चार दिन तक रहेगी, वैसे टेंशन नहीं रख लेनी नहीं है, टेंशन ये समझना है कि बहुत सारा काम आ रहा है, मुश्किल वक्त आ रहा है, मुश्किल काम आ रहा है, उसको हमें बहुत ज़्यादा खुद को प्रिपेयर कर कर संभल कर चलना है और अपने आप को एनजाइटी नेगेटिविटी से बचाना है। इस तरीके से प्रिपेयर होना है आपको, ठीक है। बाकी छः सात दिन तक ये ऐसा एनर्जी में आप रहोगे, फिर आप बाहर आ जाओगे, ठीक है। ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। तो इसीलिए पहले ही आपको पता लग गया है, आप अलर्ट हो गए हैं, तो अब आप पैनिक भी नहीं होंगे और आप आराम से मैनिफेस्ट भी कर पाएंगे। और देख लेते हैं आपके लिए और क्या आ रहा है। परेशान मत होना बस आप, ठीक है। स्टैंड योर ग्राउंड, खुद के लिए स्टैंड लेना, अच्छे से काम करना। डिवाइन आपके साथ हैं, एंजल की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। जैसे कि ये पर्सन यहाँ पर थोड़ा सा घबरा रहा है, आपको घबराना नहीं है, आपको डट के सामना करना है। नंबर फाइव भी आपको काफ़ी दिख रहे, दिखना शुरू हो जाएगा आने वाले टाइम में, ठीक है। थोड़ा सा चैलेंजिंग भरा टाइम आ रहा है, इसमें कोशिश करना काम रहो, सिचुएशन को इजीली हैंडल कर सको, ठीक है। और अपनी लाइफ को एंजॉय भी करना भूलना नहीं। पेशेंस रखिए थोड़ा गाइस, अभी थोड़ा सा डिवाइन और पे, पेशेंस रखने के लिए कह रहे हैं। इस इमोशनल लॉस को बिल्कुल भी फील नहीं करना है, अपने लिए स्टैंड लेना है आपको। अच्छे भी दिन आते हैं, बुरे भी दिन आते हैं, लेकिन कहते हैं ना कि हर कैसा भी दिन आए हमें खुद को संभाल के रखना है, स्टेबल रहने की कोशिश करनी है। मुझे लगता है कि इस फेज़ को बहुत अच्छे से आप क्लियर भी कर लोगे और आपको रिकॉग्निशन एंड रिवॉर्ड भी मिलेगा। हो सकता है कि ये आपके ना स्पिरिचुअल अकाउंट में आपका एक कर्मा ऐड हो जाएगा, ठीक है, आपका गुड कर्मा जो एक मिरेकल बनकर आपके सामने आएगा। तो मुझे तो ओवरऑल इस फेज़, ये जो ये जो टफ फेज़ आया है आपकी लाइफ में, ये फेज़ में आप पास भी हो जाओगे और डिवाइन से आपको एक रिवॉर्ड बनता है, बिल्कुल एक अवार्ड रिवॉर्ड, ठीक है, जो आपको आगे चलकर एक मिरेकल के रूप में काम भी आएगा। तो कोई बात नहीं, चाहे दुख आए सुख आए, आपको स्टेबल रहने की कोशिश करनी है, अपने आप को बैलेंस रखने की कोशिश करनी है और डिवाइन को याद कर कर, ठीक है, उनसे मदद मांगते रहना है, उन पे विश्वास रखना है, क्योंकि जो भी हो रहा है वो हमें हमारे बेटरमेंट के लिए हो रहा है और हर एक चीज़ हमें कुछ ना कुछ सिखा कर जाएगी और हमारी अवेकनिंग में हमारी हेल्प कर रही है ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। इसलिए आप पैनिक मत होना। कोई Advice अगर आपके लिए आ रही है तो मैं देख लेती हूँ यहाँ से क्या आया है Advice. You are good enough, देखो आप गुड इनफ हैं, आप अच्छे हैं, डिवाइन के बहुत क्लोज हैं। So don't worry guys, bring love into the situation. अपनी सिचुएशन में प्यार लेकर आना, इस सिचुएशन में प्यार लेकर आना, अपनी लाइफ में प्यार लेकर आना, खुद से प्यार करना, ठीक है। इसका कहने का, इस कार्ड का मतलब यही है, अपना ध्यान रखना। The energy is gaining momentum, आप बहुत पॉजिटिव एनर्जी गेन करेंगे इस टफ फेज में भी, और जल्दी ये फेज भी खत्म होगा और एक न्यू बिगनिंग भी आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए घबराने वाली कोई बात नहीं है यहाँ पर।
आराम से मैनिफेस्ट करते रहिए। ये आपकी अवेकनिंग के लिए ही टफ टाइम आता है और और कुछ नहीं है, लेकिन अब आप इतने स्मार्ट बन गए हैं कि आप इजीली हैंडल कर पाओगे। मुझे विश्वास है आप लोगों पर। चूज़ अ न्यू डायरेक्शन इस टफ फ़ेज़ में आप थोड़ा नई डायरेक्शन चूज़ कर सकते हैं। जो आपको चीज़ें करनी पसंद है, वहाँ एडमिशन ले लें, उसे स्टार्ट कर दें। Ask for help from others ask for help from others दूसरों से मदद मांगनी पड़ सकती है। हो सकता है कुछ Advice लेनी पड़ जाए, हो सकता है कोई टफ डिसीज़न आप लेंगे तो वहाँ पर Advice वगैरह की ज़रूरत पड़ जाए। बाकी तो ये कार्ड जब भी आता है तो मुझे किसी से हेल्प की मुझे गुंजाइश नहीं होती, सिर्फ़ अपने डिवाइन से मदद मांगिए, उन्हीं से पूछिए, उन्हीं से बोलिए कि आपको क्या करना है आगे, वो आपको डायरेक्शंस देंगे, ठीक है? तो आने वाला टाइम थोड़ा टफ है, लेकिन आप इसको अच्छे से हैंडल कर सकते हैं, ये चीज़ भी यहाँ पर आ गई है। तो गाइज़ आने वाले टाइम के लिए all the best without any tension और पैनिक पैनिक नहीं होना आपको, ठीक है? और आराम से मैनिफेस्ट कर कर आपको आगे बढ़ना है। I hope कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रही हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग आपको पसंद आई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप यहाँ नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।